Welcome to this video students. In this video we are going to solve exercise number 4.1 question number 2 का fourth question and exercise number 4.3 का question number 8 and question number 10। ठीक है, यहाँ पे हम तीनों क्वेश्चन साथ में करने वाले हैं क्योंकि ये जो तीनों क्वेश्चन है तीनों एक ही टाइप के क्वेश्चन है। ठीक है, एक ही टाइप के मतलब कि इन तीनों क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए जो भी स्टेप्स यूज होते हैं, ठीक है, जो भी प्रोसेस होती है वो तीनों एक जैसी होगी, मतलब एक ही टाइप्स के, एक ही तरीके से तीनों क्वेश्चंस सॉल्व हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन को सबसे पहले हम टाइप समझेंगे। टाइप मतलब क्या होगा कि अब अगर हम आप इस क्वेश्चन का टाइप समझ लोगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये टाइप का क्वेश्चन किस तरीके से एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो एक बार अगर टाइप समझ लोगे तो क्वेश्चन आप देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि इस क्वेश्चन को इसी टाइप से ही सॉल्व करना है। ठीक है, नेक्स्ट हम सीखेंगे इक्वेशन फॉर्म करना, मतलब कि आपको इस टाइप का क्वेश्चन आया तो आपको पता तो चल गया कि इस टाइप का क्वेश्चन है। ठीक है, लेकिन अब इक्वेशन किस तरीके से फॉर्म करेंगे वो भी हम इसके अंदर सीखने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले यहाँ पे टाइप समझते हैं हम इस क्वेश्चन का। ठीक है, तीनों एक ही टाइप के क्वेश्चन है और टाइप कैसे पहचानना है वो हम यहाँ पे समझते हैं। सबसे पहले आपको एक व्हीकल दिया होगा। ठीक है, जैसे यहाँ पे ट्रेन दिया है, यहाँ पे भी ट्रेन दिया है और इसके अंदर भी आपको ट्रेन दिया है। तो एक व्हीकल दिया होगा और आपको ऐसा बोला होगा कि वो एक फिक्स डिस्टेंस जो है वो ट्रैवल करने वाला है। ठीक है, जैसे आपको यहाँ दिया है कि एक ट्रेन है वो distance of 480 kilometre travel कर रहा है। यहाँ पे भी आपको क्या दिया है, train travel 360 kilometre at uniform speed. ठीक है, मतलब एक ट्रेन है वो 480 किलोमीटर ट्रैवल कर रहा है और इसके अंदर ट्रेन है वो 360 किलोमीटर ट्रैवल कर रहा है। ठीक है, इस तरीके से आपको एक व्हीकल दिया होगा। जैसे इस क्वेश्चन के अंदर ट्रेन दिया है, क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज करने के लिए बस या फिर ऑटो रिक्शा भी आपको दे सकते हैं। ठीक है, और वो क्या कर रहा होगा, फिक्स डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा होगा। ओके, अब यहाँ पे देखो फिक्स डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है तो फर्स्ट क्वेश्चन में वो फिक्स डिस्टेंस कितना दिया है, 480 किलोमीटर। अब वो डिस्टेंस ट्रैवल करने के लिए आपको स्पीड या तो फिर टाइम वो चीज़ें आपको दी नहीं होगी, तो हम स्टार्टिंग में वो चीज़ हम सपोज कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे आपको लास्ट में पूछा भी आपको स्पीड होगा। देखो find the speed of train, यहाँ पे भी आपको क्या पूछा है, find the speed of train, तो वही चीज़ आपको पूछी होगी और वो चीज़ आपको स्टार्टिंग में दी नहीं होगी, तो हम उसको ही स्टार्टिंग में सपोज कर लेंगे। ठीक है, तो 4.1 क्वेश्चन नंबर 2 का फोर्थ क्वेश्चन हम सबसे पहले सॉल्व करते हैं और यहाँ पे हम सपोज कर लेंगे, suppose speed of train is equal to x kilometre per hour. ठीक है, स्पीड सपोज कर ली, तो यहाँ पे हमें स्पीड पता चल गई कितनी स्पीड आ गई, एक्स किलोमीटर पर आवर। अब देखो टाइम कितना होगा, तो यहाँ पे टाइम का फॉर्मूला हमने साइंस में पढ़ा है, स्पीड का फॉर्मूला इस तरीके से आता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। ठीक है, तो टाइम को अगर हम इस तरीके से यहाँ ऊपर ले जाएंगे तो स्पीड चली जाएगी नीचे, तो टाइम का फॉर्मूला कुछ इस तरीके से बन जाएगा, time is equal to distance upon speed. ठीक है, यहाँ पे डिस्टेंस है ये टाइम यहाँ ऊपर चला जाएगा तो स्पीड नीचे आ जाएगी, तो फॉर्मूला कुछ इस तरीके से बन जाएगा। तो यहाँ पे स्पीड अगर x है तो टाइम कितना लगेगा, तो यहाँ पे हम लिख देंगे time taken is equal to distance upon speed. Distance कितना ट्रैवल कर रहा है 480, और यहाँ पे स्पीड कितनी है x, तो 480 अपॉन x kilometre, sorry time कि, किसमें आएगा आर में, ठीक है, टाइम का यूनिट होगा आर। नेक्स्ट अब स्टेटमेंट, दूसरा स्टेटमेंट आपको कुछ इस तरीके से दिया होगा कि स्पीड को इंक्रीज या फिर डिक्रीज कर रहा है, ठीक है। हमने यहाँ पे x suppose कर लिया। अब नेक्स्ट दूसरा केस है उसमें भी वो 480 किलोमीटर डिस्टेंस ही ट्रैवल कर रहा है, ठीक है, डिस्टेंस जो है वो फिक्स रहेगा, पर नेक्स्ट केस में वो क्या करेगा कि स्पीड को कुछ बढ़ाएगा या फिर घटाएगा, ठीक है, इंक्रीज करेगा या फिर डिक्रीज करेगा। अब देखो स्पीड अगर मैं यहाँ इंक्रीज करता हूँ, ठीक है, अगर डिस्टेंस सेम है और अगर स्पीड इंक्रीज हो, जा, हो जाती है तो ऑब्वियसली टाइम कम लगता है, ठीक है। सपोज करो कि 480 किलोमीटर आपको ट्रैवल करना है, पहली बार आप 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गए, ठीक है, और दूसरी बार आप 100 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से गए, मतलब कि टाइम इंक्रीज कर दिया तो टाइम, सॉरी स्पीड इंक्रीज कर दिया तो टाइम ऑब्वियसली कम लगेगा, ठीक है। तो मतलब यहाँ पे सिंपल आपको ऐसा याद रखना है कि दूसरे स्टेटमेंट के अंदर आपको स्पीड बढ़ाने के लिए या फिर घटाने के लिए बोला होगा और उसके अकॉर्डिंग टाइम भी कम ज़्यादा लग रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम स्टेटमेंट पढ़ते हैं तो आपको थोड़ा ज़्यादा समझ में आ गया आएगा। क्या दिया आपको, if the speed had been 8 kilometre per hour less then it would have taken 3 hours more. मतलब कि अगर उसकी स्पीड हम 8 किलोमीटर पर आवर जितनी कम कर देते, ठीक है, लेस कर देते, तो उसको 3 घंटे ज़्यादा लगता, ठीक है। उसकी स्पीड हमने कितनी सपोज की, एक्स जितनी सपोज की, तो अगर 8 किलोमीटर हम कम कर दे तो वो कितनी हो जाएगी, एक्स माइनस एट हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देंगे in second condition, in second condition speed of train कितनी हो जाएगी, स्पीड ऑफ ट्रेन 8 किलोमीटर कम कर दी तो पहले x थी उसमें 8 कम कर देना, मतलब माइनस एट आ जाएगा किलोमीटर पर आर लिख देंगे। तो यहाँ पे टाइम टेकन कितना हो जाएगा, टाइम टेकन हो जाएगा 480 अपॉन एक्स माइनस एट, ठीक है। टाइम मतलब क्या होगा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो डिस्टेंस कितना है 480, यहाँ पे आपको दिया है कि to cover the same distance, मतलब वो डिस्टेंस सेम नहीं होने वाला है। फर्स्ट केस में भी कितना था 480 और सेकंड केस में भी कितना रहने वाला है 480 रहने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे टाइम था 480 अपॉन एक्स, तो यहाँ पे टाइम कितना हो जाएगा 480 अपॉन एक्स माइनस एट, ठीक है। समझ में आ रहा है क्वेश्चन। यहाँ पे डिस्टेंस है 480, स्पीड हमने कितनी सपोज कर ली एक्स। सेकेंड केस में भी डिस्टेंस कितना ट्रैवल करना है 480 किलोमीटर ही ट्रैवल करना है, लेकिन स्पीड 8 जितनी कम होगी, मतलब स्पीड कितनी हो जाएगी एक्स माइनस एट। यहाँ पे टाइम कितना लगेगा तो 480 डिवाइड बाई एक्स लगेगा, यहाँ पे टाइम कितना लगेगा तो 480 डिवाइड बाई एक्स माइनस एट लगेगा, ठीक है। अब आपको कंपैरिजन किसके बीच में दिए, टाइम के बीच में। देखो यहाँ पे आपको क्या बोला है कि अगर 8 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से वो कम कर देता है, ठीक है, 8 किलोमीटर पर आवर की स्पीड वो कम कर देता है तो उसको 3 घंटे ज़्यादा लगेगा, मतलब कि यहाँ पे जो टाइम लगा ये यहाँ पे जो टाइम लगा तो ये जो टाइम है वो तीन घंटे ज़्यादा है, ठीक है। तो उसके ऊपर से हम स्टेटमेंट कुछ इस तरीके से बना देंगे, इस तरीके से आपको याद रखना है। देखो ये इन दोनों केस में से कम स्पीड कहाँ पे है, तो यहाँ पे x और यहाँ पे x minus eight, तो ये वाली स्पीड कम होगी तो उसका टाइम है उसको हम आगे रखेंगे, ठीक है। 480 अपॉन x minus eight इसका टाइम, ठीक है, उसमें से हम माइनस कर देंगे ज़्यादा स्पीड वाली का टाइम, तो ज़्यादा स्पीड x वाली है तो उसका टाइम है 480 अपॉन एक्स, ठीक है। ये स्पीड यहाँ पे ज़्यादा थी और यहाँ पे स्पीड क्या कर दी, कम कर दी, ओके। यहाँ पे स्पीड कम कर दी तो यहाँ पे टाइम ज़्यादा लगेगा और ये कितना ज़्यादा लग रहा है, तीन घंटे जितना। तो इस टाइम में से अगर मैं ये वाला टाइम माइनस कर दूँ तो आंसर कितना आना चाहिए, तीन आना चाहिए, ठीक है। या फिर सिंपली आप ऐसे भी याद रख सकते हो कि यहाँ पे आगे रखो कम स्पीड वाला टाइम, ठीक है, पीछे रखो ज़्यादा स्पीड वाला टाइम, और यहाँ पे जितना भी टाइम डिफरेंस आ रहा है वो यहाँ पे लिख देना है। जैसे यहाँ पे कितना टाइम डिफरेंस आ रहा था तो यहाँ पे तीन घंटे वो ज़्यादा ले रहा था, तो यहाँ पे टाइम डिफरेंस आया तीन घंटे का, तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, थ्री लिख देना है, ओके। नेक्स्ट इस तरीके से इक्वेशन, ये चीज़ आपको याद रखनी है, इक्वेशन किस तरीके से बनाना है ये चीज़ आप याद रख लोगे तो यहाँ से आगे की जो प्रोसेस है वो ईजिली हो जाएगी, ठीक है। लेकिन ये चीज़ आपको टाइम पे याद आनी चाहिए कि कम स्पीड वाला टाइम आगे रखना है, फिर माइनस करके ज़्यादा स्पीड वाला टाइम और is equal to करके टाइम डिफरेंस, तो एक चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट क्या करना है, तो ऊपर वाला जो 480 480 डिस्टेंस सेम है तो हर बार सेम आएगा, उसको हम कॉमन निकाल लेंगे, बाहर निकाल लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे 480 बाहर चला गया तो वहाँ पे बचेगा वन और नीचे x minus eight, यहाँ पे 480 बाहर चला गया तो one upon x is equal to three. अब इसको सोल्व करने के लिए हमने आगे भी इस टाइप के क्वेश्चंस किए, इसको एलसीएम ले लेंगे, ठीक है। 480 को ऐसे रहने देंगे, यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो यहाँ x इस साइड मल्टीप्लाई होगा तो x हो जाएगा, ओके, और x minus eight अगर इस वन से मल्टीप्लाई होगा तो x minus eight हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो x minus eight हो रहा है, ठीक है, लेकिन आगे माइनस की साइन है ना, तो ये x minus eight में जो दो टर्म्स है दोनों टर्म्स की साइन चेंज हो जाएगी, ठीक है। जैसे यहाँ पे अगर हम लिखते हैं माइनस तो प्लस x था वो माइनस एक्स हो जाता है, ठीक है, और माइनस एट था वो प्लस एट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे साइन चेंज करना आपको भूलना नहीं है। अगर यहाँ से आप क्रॉस में मल्टीप्लाई कर रहे हो और अगर आगे माइनस की साइन है तो यहाँ पे मल्टीप्लाई होकर जो भी आंसर आता है उसमें दो टर्म्स बनेंगे, उन दोनों टर्म्स की साइन चेंज होगी, ठीक है। जैसे x minus eight है वो यहाँ वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो आंसर क्या आएगा, x minus eight ही आएगा, लेकिन क्योंकि आगे माइनस था इसलिए इसमें जो भी दो टर्म्स है दोनों टर्म्स की साइन चेंज होगी। जैसे प्लस एक्स का माइनस एक्स, माइनस एट का प्लस एट, इस तरीके से साइन आपको चेंज करनी है। नेक्स्ट नीचे क्या होगा तो नीचे नीचे वाले मल्टीप्लाई हो जाएंगे तो x और x minus eight एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और राइट हैंड साइड में थ्री था उसको हम ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है। अब इसको थोड़ा सोल्व करें तो x और माइनस एक्स एक दूसरे के साथ कट हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे एट बचा वो एट इस फोर एटी के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा कि फोर एटी ऊपर और नीचे कुछ नहीं, मतलब कि वन होता है, ठीक है। तो यहाँ ऊपर ऊपर वाले मल्टीप्लाई होंगे तो फोर एटी और एट एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई हो जाएंगे, और फोर एटी और एट मल्टीप्लाई होता है तो उसका आंसर आएगा थ्री एट फोर जीरो, ठीक है। और नीचे वन इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो ये अंदर मल्टीप्लाई होके एक्स और एक्स मल्टीप्लाई होके बन जाएगा एक्स स्क्वायर, और इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो बन जाएगा एट एक्स, और इस साइड बचेगा थ्री, ठीक है। यहाँ पे ये क्रॉस में इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये थ्री एट फोर जीरो यहाँ पे रहेगा, ये यहाँ मल्टीप्लाई होगा तो three x square minus eight three ज़ा हो जाएगा ट्वेंटी फोर एक्स, ठीक है। इसको अगर हम स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करें तो three x square minus twenty four x था, ये थ्री एट फोर जीरो इस साइड जाएगा तो minus three eight four zero और इज इक्वल टू जीरो इस साइड लिखे तो भी चलेगा या फिर इस साइड लिख दे तो भी चलेगा, ठीक है। अगर स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है तो इज इक्वल टू जीरो हम इस साइड लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा इक्वेशन बन गया और इस क्वेश्चन के अंदर आपको ऐसा क्वेश्चन दिया था कि आपको इक्वेशन सिर्फ फॉर्म करना है, ठीक है, इक्वेशन को आपको सोल्व नहीं करना है। तो यहाँ पे हमारा आंसर है वो खत्म होता है, ठीक है। यहाँ पे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, ठीक है। सेम इसके जैसा ही क्वेश्चन है, इसके जैसे ही हम सपोज करते जाएंगे और इसके जैसे ही हम इक्वेशन बनाने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या दिया है कि train travels 360 kilometre at uniform speed, distance आपको दिया होगा 360 किलोमीटर फिक्स डिस्टेंस आपको ट्रैवल करना है, स्पीड और टाइम आपको दोनों में से कोई भी चीज़ नहीं दी है, तो स्पीड को हम क्या सपोज कर लेंगे, एक्स सपोज कर लेंगे, और यहाँ पे टाइम क्या मिल जाएगा 360 बाई एक्स, इस तरीके से टाइम मिल जाएगा। तो यहाँ पे हम लिख देंगे suppose speed of train, suppose speed of train is equal to x kilometre per hour, ठीक है। यहाँ पे पीछे यूनिट भी लिख देना है जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है वैसे। नेक्स्ट यहाँ पे लिख देंगे time taken is equal to 360 by x, ठीक है। दोनों चीजें सपोज कर ली। नेक्स्ट इस तरीके से सेकंड कंडीशन करके स्पीड क्या हो जाएगी, तो यहाँ पे देखो स्टेटमेंट पढ़ना है, if the speed had been 5 kilometre per hour more, मतलब कि यहाँ पे स्पीड इंक्रीज हो रही है, ठीक है। यहाँ पे जितनी थी उससे 5 किलोमीटर पर आवर मोर, मतलब यहाँ पे क्या आ जाएगा, स्पीड कितनी आ जाएगी एक्स प्लस फाइव। तो यहाँ पे हम लिख देंगे सेकंड कंडीशन करके, सेकंड कंडीशन, और स्पीड ऑफ ट्रेन कितनी आ जाएगी, speed of train is equal to आ जाएगी एक्स प्लस फाइव, और यहाँ पे टाइम टेकन आ जाएगा 360 अपॉन एक्स प्लस फाइव, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे इक्वेशन हमने किस तरीके से बनाए थे, तो इक्वेशन में याद रखना है कि जो भी स्पीड कम होगी वो वाला टाइम, ठीक है। यहाँ पे कंपैरिजन टाइम के बीच में दिए कि अगर 5 किलोमीटर स्पीड उसकी ज़्यादा हो गई तो उसको 1 घंटा कम लगेगा, तो कंपैरिजन किसके बीच में दिए, टाइम के बीच में, कि 1 घंटा कम लग रहा है, यहाँ पे 3 घंटा ज़्यादा लग रहा है, तो टाइम की कंपैरिजन दी है। तो इक्वेशन के अंदर हमें क्या यूज़ करना होगा, टाइम यूज़ करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो याद क्या रखना है आपको, आगे कौन सा टाइम रखना है आपको, कम स्पीड वाला। तो यहाँ पे कम स्पीड कौन सी है, x और x plus five में से कम स्पीड होगी x वाली, ठीक है। तो यहाँ पे आगे हमें रखना होगा फर्स्ट वाला टाइम, ये वाला 360 अपॉन एक्स रखना होगा, ठीक है, और माइनस करके पीछे रखना है ये वाला टाइम, ठीक है, 360 upon x plus five, okay, is equal to हमें टाइम डिफरेंस, यहाँ पे टाइम डिफरेंस कितना आया एक घंटे का, तो इज इक्वल टू हम क्या लिख देंगे, वन लिख देंगे। फिर ये 360 जो है सेम उसको हम बाहर निकाल लेंगे, तो यहाँ पे इस तरीके से बन जाएगा one minus x one upon x plus five is equal to one, okay. और नेक्स्ट यहाँ 360 और अंदर हम लेंगे एलसीएम, तो एक्स प्लस फाइव यहाँ मल्टीप्लाई होगा और एक्स यहाँ मल्टीप्लाई होगा, तो माइनस एक्स अपॉन नीचे ये दोनों एक दूसरे से मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। एलसीएम लेंगे, ये यहाँ मल्टीप्लाई होगा, ये यहाँ मल्टीप्लाई होगा और नीचे ये एक दूसरे से मल्टीप्लाई हो जाएंगे, इस तरीके से लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे x minus x cut हो जाएगा और ये 360 अंदर वाले 5 के साथ मल्टीप्लाई होगा तो 1800 बन जाएगा, ठीक है। और देखो नीचे जो x square plus five x है ना, नीचे ये मल्टीप्लाई होगा तो क्या बनेगा, x multiply x बन जाएगा एक्स स्क्वायर, और ये फाइव के साथ मल्टीप्लाई होगा तो फाइव एक्स, ये चला जाएगा क्रॉस में, यहाँ वन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे बचेगा x square plus five x, ठीक है। इस तरीके का आ, कुछ हमारा इक्वेशन बन जाएगा। फिर नेक्स्ट क्या होगा, जो एटीन हंड्रेड है वो इस साइड जाएगा तो माइनस एटीन हंड्रेड पीछे आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे x square plus five x था और यहाँ पे जाएगा माइनस एटीन हंड्रेड। अब यहाँ पे जीरो लिखे तो भी चलेगा, लेकिन स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना है तो यहाँ पे जीरो लिखे तो भी चलेगा, ठीक है। इज इक्वल टू जीरो लिखना है, अब इस साइड आता है या इस साइड, दोनों साइड सेम ही रहेगा, ओके। तो यहाँ पे हमारा इक्वेशन मिल गया। और यहाँ पे इस क्वेश्चन के अंदर आपको पूछा है कि find the speed of the train, मतलब आपको इस इक्वेशन को भी सोल्व भी करना है, ओके। और यहाँ पे हमें देखो फैक्टराइजेशन मेथड से सोल्व करें तो क्या होगा, 1800 के ऐसे फैक्टर्स निकालने कि माइनस करके फाइव, तो ये काफ़ी बड़ा नंबर आ रहा है, तो इसको हम क्वाड्रेटिक फॉर्मूला मेथड से भी सोल्व कर सकते हैं। तो a is equal to आ जाएगा one, b is equal to आ जाएगा फाइव और c is equal to आ जाएगा माइनस एटीन हंड्रेड। तो यहाँ पे d हमें मिल जाएगा b square minus four a c, ठीक है। बी स्क्वायर तो फाइव का स्क्वायर कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव माइनस फोर और ए की वैल्यू है वन और सी की वैल्यू है माइनस एटीन हंड्रेड। इसको अगर सोल्व करें तो ट्वेंटी फाइव और ये हो जाएगा सेवेंटी टू हंड्रेड और इनका एडिशन होगा seventy two hundred and twenty five. तो यहाँ पे डी डी फाइंड करने में तो कोई प्रोसेस नहीं है, मल्टीप्लाई प्लस माइनस ही करना है, तो ये तो आपको आ जाएगा, ठीक है। और जैसे डी मिल गया तो यहाँ पे डी मिला ग्रेटर देन जीरो, तो हम लिख देंगे टू डिस्टिंक्ट रूट, ठीक है, कि दो डिफरेंट रूट यहाँ पे हमें मिलने वाला है। इस तरीके से नेचर ऑफ रूट्स भी लिख देंगे। और रूट्स कौन से होंगे, तो x is equal to हो जाएगा minus b plus root d upon two a और दूसरा x कौन सा होगा? Minus b minus root d upon two a. ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे हम वैल्यूज रख देते हैं तो x is equal to minus b, तो b आपको कितना दिया है? फाइव, तो माइनस बी कितना हो जाएगा? Minus five plus root d, और रूट डी मतलब हो जाएगा रूट के अंदर seven two two five upon two into a आपको कितना दिया है? वन दिया है, तो यहाँ टू इंटू वन क्या हो जाएगा? टू। वैसे अगर इसको लिखेंगे तो माइनस फाइव और यहाँ पे माइनस आ जाएगा seven two two five upon two. ठीक है, नेक्स्ट इसको सोल्व करें तो x is equal to minus five plus, अब देखो सेवन टू टू फाइव का आपको स्क्वायर रूट निकालना है। ठीक है, तो सेवन टू टू फाइव का स्क्वायर रूट निकालने के लिए सबसे पहला मेथड आप प्राइम फैक्टराइजेशन कर सकते हो। तो सेवन टू टू फाइव का अगर आप प्राइम फैक्टराइजेशन करोगे तो आपको इस तरीके से मिलेगा five multiply five multiply seventeen multiply seventeen. ठीक है, तो इसका फाइव की पेयर बन गई तो फाइव अकेला हो जाएगा, सेवनटीन की भी पेयर बन जाए बन गई तो यहाँ पे सेवनटीन अकेला हो जाएगा, तो उसका स्क्वायर रूट हमें क्या मिलेगा? एटी फाइव मिलेगा। ठीक है, इसका स्क्वायर रूट निकालते हैं तो कितना मिलेगा? एटी फाइव। तो यहाँ पे हम लिख देंगे एटी फाइव अपॉन टू और दूसरा हो जाएगा minus five minus eighty five upon two. ठीक है, और इसका स्क्वायर रूट देखो, इसका स्क्वायर रूट निकालने के लिए एक दूसरी मेथड भी है। ठीक है, इस तरीके से सेवन टू टू फाइव लिखा है। ओके, जिस जिस नंबर के पीछे ट्वेंटी फाइव आता है, जैसे यहाँ पे इस नंबर के पीछे ट्वेंटी फाइव आता है तो उसका हम लिख देंगे फाइव। ठीक है, और आगे वाले नंबर्स को हमें इस तरीके से सेट करना है। ये वाली जो मेथड है स्क्वायर रूट निकालने की वो सेकंड मेथड है। ठीक है, अगर आपको प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड भी आती है तो वो भी आप कर सकते हो, लेकिन ये वाली जो मेथड है वो एकदम स्पीड से आप स्क्वायर रूट निकाल सकते हो। ठीक है, किस तरीके से करना है? सेवन टू टू फाइव, और इस मेथड को यूज़ करने के लिए ये कंपलसरी है कि जो लास्ट दो नंबर है वो ट्वेंटी फाइव होने चाहिए। ठीक है, जैसे यहाँ पे लास्ट में क्या है? ट्वेंटी फाइव, तो इसका स्क्वायर रूट निकालने के लिए हम क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव का नीचे फाइव लिख देंगे और यहाँ पे सेवेंटी टू। तो इस तरीके का हमें मल्टीप्लिकेशन ढूंढना है कि जिसका मल्टीप्लिकेशन सेवेंटी टू हो। ठीक है, और वो मल्टीप्लिकेशन कैसे होने चाहिए, जो बाजू बाजू वाले नंबर्स होने चाहिए। ठीक है, जैसे फोर और फाइव, तो फोर फाइव का मल्टीप्लिकेशन कितना होता है? ट्वेंटी, फिर फाइव सिक्स बाजू बाजू में आते हैं उसका मल्टीप्लिकेशन थर्टी, फिर सिक्स सेवन का मल्टीप्लिकेशन फोर्टी टू, सेवन eight का होता है फिफ्टी सिक्स, और एट और नाइन का क्या आ जाता है? सेवेंटी टू। तो मतलब एट और नाइन नंबर हमें मिले कि जिसका मल्टीप्लिकेशन सेवेंटी टू होता है, उसमें हमें छोटा वाला नंबर लिखना है, तो छोटा वाला नंबर कौन सा है? एट, तो यहाँ पे हम लिख देंगे एट, तो एटी फाइव जो है वो सेवन टू टू फाइव का स्क्वायर रूट हो जाएगा। ठीक है, अगर आपको कोई दूसरा नंबर इस तरीके से दिया है कि ट्वेंटी 25, इसका स्क्वायर रूट निकालना है, ठीक है। तो 25 का हम क्या लिख देंगे, 5, और आगे वाला नंबर 20 है उसका टेबल हम क्या लिख सकते हैं, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, ठीक है। तो उसका छोटा नंबर कौन सा है, 4, तो यहाँ पे हम 4 लिख देंगे। तो इस तरीके से भी हम स्क्वायर रूट निकाल सकते हैं, ठीक है। इसको अगर हम सोल्व कर देंगे तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, 85 माइनस फाइव हो जाता है 80, और उसको डिवाइड करें तो आंसर आ जाएगा 40, और यहाँ पे हो जाएगा 85 और 5 माइनस नाइन्टी, और माइनस नाइन्टी बाई टू हो जाएगा माइनस फोर्टी फाइव, ठीक है। तो आंसर क्या आ रहा है, 40 और माइनस फोर्टी फाइव। अब देखो एक आंसर यहाँ पे पॉजिटिव है और एक आंसर यहाँ पे नेगेटिव है, ठीक है। और यहाँ पे x हमारा क्या है, स्पीड है, तो स्पीड कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती। तो यहाँ पे हम इस तरीके का स्टेटमेंट लिख देंगे कि here x is speed of the train so it can not be negative, ठीक है। यहाँ पे इस तरीके का स्टेटमेंट लिख देना है, here x is a speed of speed of train so it can not be negative, hence x is equal to हमें कितना मिलेगा, 40 कंसीडर करना है, ठीक है। तो स्पीड ऑफ ट्रेन हमें क्या मिल गया, 40। तो लास्ट में आंसर लिख देना है, hence the speed of train is equal to 40 kilometre per hour. तो इस तरीके से हमारा पूरा आंसर लिख देना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा क्वेश्चन नंबर 8 भी खत्म होता है। नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 10। तो क्वेश्चन नंबर 10 भी आपका सेम इन दोनों क्वेश्चन जैसा ही है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन पढ़ते हैं, आपको क्वेश्चन क्या दिया है, an express train takes 1 hour less than a passenger train to travel 130 kilometre between Mysore and Bangalore. मतलब कि दोनों को 132 किलोमीटर डिस्टेंस ट्रैवल करना है, ठीक है। एक्सप्रेस ट्रेन है और पैसेंजर ट्रेन है, दो टाइप की ट्रेन आपको दी है, एक है एक्सप्रेस ट्रेन और दूसरी पैसेंजर ट्रेन, ठीक है। दोनों क्या कर रहे हैं, तो सेम जितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे हैं, 132 किलोमीटर जितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहे हैं, और उन दोनों के बीच टाइम डिफरेंस कितना आ रहा है, 1 आवर। अब देखो पिछले जो हमने क्वेश्चंस किए थे ना, उसमें क्या हो रहा था कि यहाँ पे एक्स जितनी स्पीड आ रही थी, ठीक है, और नेक्स्ट केस में क्या कर रहे थे, उस स्पीड को बढ़ा रहे थे या फिर घटा रहे थे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि यहाँ पे सपोज कर लो कि यहाँ पे पैसेंजर ट्रेन हमने लिए, ठीक है, तो सेकंड केस में एक्सप्रेस ट्रेन आ जाएगी। अब आपको पता ही होगा कि एक्सप्रेस ट्रेन की स्पीड है वो पैसेंजर ट्रेन से ज़्यादा होगी। तो यहाँ पे क्या हुआ कि स्पीड बढ़ाने के लिए नहीं बोला, लेकिन क्वेश्चन को थोड़ा सा चेंज करने के लिए ट्रेन बदल दी। यहाँ पे रखी पैसेंजर ट्रेन और यहाँ पे रखी एक्सप्रेस ट्रेन, तो ऑब्वियसली इसकी स्पीड बढ़ने वाली है, और कितनी बढ़ेगी, तो यहाँ पे आपको बोला है the average speed of express train is 11 kilometre per hour more than the passenger train. मतलब कि अगर यहाँ पे हम पैसेंजर ट्रेन यूज करते हैं तो नीचे जो एक्सप्रेस ट्रेन आएगी तो उसकी स्पीड एक्स प्लस इलेवन हो जाएगी, ठीक है, 11 जितनी बढ़ जाएगी, क्योंकि एक्सप्रेस ट्रेन की जो स्पीड है वो लोकल ट्रेन से, पैसेंजर ट्रेन से 11 किलोमीटर पर आवर जितनी ज़्यादा है। तो हम इस तरीके से सपोज कर लेंगे, suppose the speed of express train is equal to x, तो उसको टाइम कितना लगेगा, तो 132 बाई एक्स लगेगा, ठीक है। इस तरीके से हमारा सपोज कर लेना है। स्टार्टिंग में हम क्या सपोज कर लेंगे, एक्स, पैसेंजर ट्रेन की स्पीड सपोज कर लेंगे एक्स किलोमीटर पर आवर, तो time taken is equal to हो जाएगा one thirty two by x, ठीक है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। नेक्स्ट क्या हम सपोज करेंगे कि speed of express train is equal to x plus eleven, ठीक है, एक्सप्रेस ट्रेन है उसकी स्पीड इलेवन किलोमीटर पर आवर ज्यादा है तो इसकी एक्स है तो इसकी कितनी हो जाएगी एक्स प्लस इलेवन, तो इसका, इसका टाइम टेकन क्या होगा one thirty two by x plus eleven. तो इसके ऊपर से फिर हम इक्वेशन बना देंगे, ठीक है, टाइम डिफरेंस कितना आ रहा है, तो यहाँ पे आपको बोला है कि जो एक्सप्रेस ट्रेन है वो एक घंटा कम ले रही है, ठीक है, एक्सप्रेस ट्रेन ज़्यादा फास्ट भागेगी तो वो टाइम कम लेगी और कितना कम ले रही है वन आवर। तो यहाँ पे हम इस तरीके से इक्वेशन बना देंगे। इक्वेशन बनाने के लिए हमने क्या याद रखा था कि जो भी कम स्पीड है उसको आगे रखेंगे, तो कम स्पीड किसकी है, देखो एक्स है और एक्स प्लस इलेवन, तो इसकी कम स्पीड होगी तो उसके टाइम को हम यहाँ आगे रखेंगे तो one thirty two upon x हो जाएगा, और जो ज़्यादा स्पीड है उसके टाइम को हम पीछे रखेंगे तो यहाँ पे one thirty two upon x plus eleven हो जाएगा। और यहाँ पे टाइम डिफरेंस, तो टाइम, टाइम डिफरेंस यहाँ पे कितना आ रहा है एक घंटे का, तो यहाँ इज इक्वल टू वन कर देंगे। फिर नेक्स्ट वन थर्टी टू को कॉमन निकाल ले तो यहाँ पे बचेगा वन अपॉन एक्स और यहाँ पे बचेगा one upon x plus eleven और इस साइड आएगा वन। नेक्स्ट क्या होगा, एलसीएम ले लेंगे अंदर तो एक्स प्लस इलेवन इस साइड आ जाएगा और यहाँ माइनस एक्स हो जाएगा और नीचे ये दोनों एक दूसरे के साथ मल्टीप्लाई होगा तो x square plus eleven x इस तरीके से बन जाएगा, वन हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ एक्स माइनस एक्स कट हो जाएगा, ठीक है, तो वन थर्टी टू इस इलेवन के साथ मल्टीप्लाई होगा और इलेवन के साथ मल्टीप्लाई होगा तो उसका आंसर आएगा two five four and one, one four five two, ठीक है, और x plus, x square plus eleven x ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा तो बन जाएगा x square plus eleven x, ठीक है। और यहाँ से हमें इक्वेशन मिल जाएगा x square plus eleven x minus one four five two is equal to zero, और इस इक्वेशन को आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला मेथड से सोल्व कर सकते हो, ठीक है। तो इसको आपको खुद से सोल्व करना है और इसका आंसर क्या आता है और आपको खुद से फाइंड करना है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा ये वाले क्वेश्चंस खत्म होते हैं। 4.1 का क्वेश्चन नंबर 2 का जो फोर्थ क्वेश्चन दिया है, ठीक है, जिसके अंदर आपको इक्वेशन फॉर्म करना है, वो यहाँ पे कंप्लीट हुआ। और एक्सरसाइज 4.3 का क्वेश्चन नंबर 8 और क्वेश्चन नंबर 10 भी यहाँ पे कंप्लीट हुआ, ठीक है।
Okay, that's it for today students. अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और यहाँ पे स्क्रीन पे आपको मेरी फोटो दिख रही होगी जिस पे क्लिक करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और स्क्रीन पे दूसरे दिखाए गए वीडियोस है जिसमें से आप इस चैप्टर के रिलेटेड कुछ बुक के क्वेश्चंस और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।